हेलो बच्चा, शुरू करते हैं आज रिलेशंस एंड फंक्शन। मैं साथ में इलेवेंथ का भी बेसिक्स एक बार सारे कराऊँगा रिलेशन फंक्शन में, फिर उसके बाद ट्वेल्थ का भी साथ साथ शुरू करेंगे। तो पहले मैं स्क्रीन फिल करूँगा, उसके बाद आपको कुछ लिखना है, उससे पहले कुछ भी नहीं लिखेंगे, ठीक है? तो शुरू करते हैं relations and function. Relation and function में सबसे पहली चीज जो हमारे पास है वो है ऑर्डर्ड पेयर का मतलब।
Good evening sir.
Good evening. Ordered pair, ordered pair का मतलब क्या है? पहले बात सुनो, सपोज हम सेट की बात करते हैं, S E T set. Set में आप ऑर्डर कुछ भी लिखो एलिमेंट्स का, does not make a difference. आप वन टू थ्री लिखो, थ्री टू वन लिखो, कॉमा लगा के फर्क नहीं पड़ता। ऑर्डर्ड पेयर में फर्क पड़ता है। ऑर्डर्ड पेयर क्या होता है? दो एलिमेंट्स का group such that first element और सेकंड एलिमेंट एक ऑर्डर को रिप्रेजेंट करें। जैसे मैंने कोऑर्डिनेट लिखा टू कॉमा थ्री, कोऑर्डिनेट लिखा two comma three, two comma three का मतलब क्या हुआ कि टू एक्स कोऑर्डिनेट रिप्रेजेंट कर रहा है, थ्री वाई कोऑर्डिनेट रिप्रेजेंट कर रहा है। Two comma three will be different from three comma two. So order matter जिसमें करे पेयर में, उसको हम क्या बोलते हैं? ऑर्डर्ड पेयर। इतनी बात समझ में आ गई? ऑर्डर्ड पेयर को ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं ब्रैकेट्स में, इस वाले ब्रैकेट में एक्स कॉमा वाई, ये है ऑर्डर्ड पेयर। अब ऑर्डर्ड पेयर यूज कहां होता है? ऑर्डर्ड पेयर यूज होता है आपका Cartesian product of two sets में। बहुत ध्यान से सुनिएगा, Cartesian product of two sets का मतलब क्या होता है? सपोज कीजिए आपके पास एक सेट है A which is one two three, and you have another set B which is A B C. Cartesian product, किसी को भी बेटा कुछ डाउट आए प्लीज रोक दीजिएगा मेरे को। ए क्रॉस बी से रिप्रेजेंट करते हैं। It is a set of ordered pairs X Y such that first element belongs to first set and second element belongs to second set.
ऑर्डर मैटर करेगा। पहला एलिमेंट पहले सेट का हो, दूसरा एलिमेंट दूसरे सेट का हो। मतलब बी क्रॉस ए अगर मैं लिखूँगा तो इसमें ऑर्डर्ड पेयर एक्स वाई होगा तो इसमें फ़र्स्ट एलिमेंट बी को रिप्रेजेंट करेगा एंड सेकंड एलिमेंट ए को रिप्रेजेंट करेगा। मतलब ए क्रॉस बी ज़रूरी नहीं है बी क्रॉस ए के इक्वल हो। दोबारा अभी एलिमेंट्स लिख रहा हूँ, और क्लियर होगा, पहले ये समझो, किसी भी कार्टेशियन प्रोडक्ट में अगर मैं A cross B Cartesian product लिख रहा हूँ तो इसका मतलब ए क्रॉस बी में दो एलिमेंट्स आप लिखोगे x comma y first element first set को बिलोंग करेगा सेकंड एलिमेंट सेकंड सेट को बिलोंग करेगा। जैसे इस एग्जांपल में अगर मैं ए क्रॉस बी लिखता हूँ, ये दो लिख के ए क्रॉस बी लिखता हूँ, मेरे पास सारे पेयर्स आएँगे, बस कंडीशन क्या है कि पहला एलिमेंट पहले सेट का होना चाहिए, दूसरा एलिमेंट दूसरे सेट का होना चाहिए। तो वन कॉमा ए होना चाहिए, वन और बी हो सकता है, वन और सी हो सकता है, टू ए हो सकता है, टू बी हो सकता है, टू सी हो सकता है, थ्री कॉमा ए हो सकता है, थ्री कॉमा बी हो सकता है, थ्री कॉमा सी हो सकता है। So it is an ordered pair, ordered pair A x comma y such that first element belongs to first set and second element belongs to second set. क्या इसमें किसी को दिक्कत है यहाँ तक? इतनी बात समझ में आ गई? एक और देख लो, अगर सपोज़ मेरे को बी क्रॉस ए लिखना हो तो वो कितना हो जाएगा? अब पहला एलिमेंट बी का होगा, दूसरा एलिमेंट ए का होगा। So A comma one, A comma two, A comma three, B comma one, B comma two, B comma three, C comma one, C comma two, C comma three. क्या यहाँ तक किसी को कोई doubt? Dheeraj, Disha, Harjas, Ishika,
No sir.
No sir.
Samarth, Simarpreet, Sudhita, यहाँ तक समझ में आ गया? एक और छोटा सा point, number of elements in A cross B वो जाएगा number of elements in A multiplied by number of elements in B. जो मैंने अभी एग्जाम्पल लिया उसमें ए में तीन एलिमेंट्स हैं, बी में तीन एलिमेंट्स हैं, तो ए क्रॉस बी में कितने होने चाहिए? Nine elements.
Nine.
So one two three, ये पेयर एक एलिमेंट काउंट होगा, four five six seven eight nine, same यहाँ पे।
seven eight nine. और एग्जाम्पल देखो, सपोज करो मेरे पास एक ए सेट है one comma two comma three, मैं लिखता हूं ए क्रॉस ए। अभी तक मैंने लिखा ए क्रॉस बी, अब मैं लिख रहा हूं ए क्रॉस ए, किसी का अपने साथ कार्टेशियन प्रोडक्ट। तो वो क्या होगा, it is an ordered pair X Y such that both x and y belongs to A, क्योंकि अब ए क्रॉस ए है, पहला एलिमेंट पहले सेट को होना चाहिए, दूसरा एलिमेंट दूसरे सेट को होना चाहिए। ए क्रॉस ए है तो पहला और दूसरा दोनों एलिमेंट्स कहां किसके होंगे, ए के होंगे। तो X and Y both belongs to A. So ये अब क्या बन जाएगा, one comma one, one comma two, one comma three, two comma one, two comma two, two comma three, three comma one, three comma two, three comma three. यहां तक क्लियर? ये होता है कार्टेशियन प्रोडक्ट। कोई भी relation, any relation is a subset of Cartesian product. कोई भी आप रिलेशन डिफाइन करोगे वो हमेशा सबसेट होगा किसका, कार्टेशियन प्रोडक्ट का। कार्टेशियन प्रोडक्ट का वो क्या होगा, सबसेट होगा। इसका क्या मतलब है वो भी बताऊंगा, पहले यहां तक कॉपी कीजिए, अगर कोई डाउट है तो पूछिएगा। आगे देखिए बेटा, मैंने बोला any relation is a subset of Cartesian product. So Cartesian product और रिलेशन में फर्क क्या होता है? कार्टेशियन प्रोडक्ट में हमने देखा कि it is a set of ordered pairs in which first element belongs to first set and second element belongs to second set with no condition whatsoever. Relation में क्या होता है, कंडीशन कोई साथ में जुड़ जाएगी। जैसे सपोज करो मैंने बोला relation, relation has a condition also, that is only those ordered pairs belong to relation which follow that condition. मतलब कोई ना कोई कंडीशन है, सिर्फ़ वही एलिमेंट्स लेने जो उस कंडीशन को फॉलो कर रहे हैं। एग्जाम्पल लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक सेट था वही ऊपर वाला वन टू थ्री, मैंने ए क्रॉस ए निकाला, मैंने बोला it is the ordered pair X Y such that first element and second element both belongs to A. मतलब कार्टेशियन प्रोडक्ट में मेरे पास एलिमेंट्स आए थे one one, one two, one three, two one, two two, two three, three one, three two, three three. ये सारे एलिमेंट्स थे जो कार्टेशियन प्रोडक्ट में थे। अब सपोज मैं अब रिलेशन डिफाइन कर रहा हूं कोई आर वन, ध्यान से देखिएगा, कॉपी का टाइम बाद में दूंगा। सपोज मैंने एक रिलेशन डिफाइन किया R one, R one relation define किया x comma y such that x and y both belongs to A, यहां तक तो बिल्कुल सेम चल रहा हूं, और साथ में कुछ कंडीशन हो गई and x equal to y. तो सारे एलिमेंट्स नहीं लेने, सिर्फ वो वो एलिमेंट्स लेने कार्टेशियन प्रोडक्ट के जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेंगे। मतलब इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल में कौन कौन से हो गए वो one one, two two, three three, ये हो गया रिलेशन। तो है तो कार्टेशियन प्रोडक्ट का ही कुछ पार्ट, पूरा का पूरा कार्टेशियन प्रोडक्ट नहीं, सिर्फ वही वाले एलिमेंट्स जो गिवन कंडीशन को क्या करें, सेटिस्फाई करें, अदरवाइज और कोई एलिमेंट नहीं। और एग्जाम्पल देखो, ये कंडीशन कुछ भी हो सकती है, जरूरी नहीं है ये जो मैंने एग्जाम्पल लिया यही हो। सपोज मैंने बोला are to एक रिलेशन डिफाइन किया x comma y such that x and y both belongs to A and y is equal to x plus 1, मतलब जो बाद वाला एलिमेंट है वो पहले वाले से एक ज्यादा होना चाहिए। तो कौन कौन से हो गए, वन कॉमा टू सेटिस्फाई कर रहा है इस कंडीशन को और टू कॉमा थ्री सेटिस्फाई कर रहा है, बस, और कोई सेटिस्फाई नहीं कर रहा। यहां तक क्लियर हो गया बेटे? हरजस, इशिका, रिदम।
Yes, sir.
और देखिए सपोज are three एक डिफाइन करता हूं, x comma y, x and y both belongs to A and x greater than equal to y. सिर्फ वही एलिमेंट्स लेने जिसमें फर्स्ट एलिमेंट सेकंड से बड़ा हो या इक्वल हो, तो वन कॉमा वन सेटिस्फाई करेगा, वन कॉमा टू नहीं करेगा, फर्स्ट एलिमेंट बड़ा चाहिए, वन कॉमा थ्री नहीं करेगा, टू कॉमा वन सेटिस्फाई करेगा, टू कॉमा टू सेटिस्फाई करेगा, टू कॉमा थ्री नहीं करेगा, थ्री कॉमा वन सेटिस्फाई करेगा, थ्री कॉमा टू सेटिस्फाई करेगा और थ्री कॉमा थ्री सेटिस्फाई करेगा। क्या ये बात समझ में आती है सबको?
सो, इससे ये बात भी क्लियर हो गई कि एलिमेंट्स कौन से आ सकते हैं, सिर्फ़ उन्हीं में से कुछ जो कार्टेशियन प्रोडक्ट में है।
Yes, sir.
इसको हम क्या बोलते हैं? रिलेशन। अब किसी भी रिलेशन में हम डिफाइन करते हैं मैपिंग डायग्राम्स। मैपिंग, इन्हीं तीन रिलेशंस की मैं मैपिंग लिखता हूँ। मैपिंग का मतलब सपोज़ R1 relation के लिए लिख रहा हूँ, R1 relation जो मैंने ऊपर डिफाइन किया वो A और A के बीच में है, A और A के बीच में रिलेशन है। वन टू थ्री रिलेटेड है किससे? वन टू थ्री से। अब इसमें देखो वन कॉमा वन, तो one is related to one, तो ऐसे मैपिंग कर दोगे। Two is related to two, three is related to three. इसी तरह R2 की मैपिंग अगर करें तो R2 भी किस किस के बीच में? A और A के बीच का रिलेशन है। One two three related to one two three. ध्यान से देखो, one is related to two, two is related to three, ये हो गई इसकी मैपिंग। सिमिलरली R3 की मैपिंग करते हैं, ये भी वन टू थ्री और वन टू थ्री के बीच में है। अब इसमें ध्यान से देखो, one is related to one, two is related to one, two is related to two, three is related to one, three is related to two, three is related to three. ये इसकी मैपिंग हो गई। तो मैपिंग का मतलब क्या होता है? पहले वाले और बाद वालों को जोड़ना है। इसमें जो पहले वाले हैं वो कहलाती है प्री इमेज, मतलब ये वन क्या होगा? ये होगा प्री इमेज ऑफ वन। ये वाला वन क्या होगा? ये होगा प्री इमेज ऑफ टू, इस टू की प्री इमेज। ये टू क्या होगा? प्री इमेज ऑफ थ्री। इसी तरह ये वाला वन क्या होगा? ये होगा प्री इमेज ऑफ वन। ये टू क्या होगा? Pre image of one and two. ये थ्री क्या होगा? ये होगा pre image of one two and three. ये बात क्लियर हो गई, प्री इमेजेस क्या होती हैं?
Yes sir.
इसी तरह से ये वाला वन, ये वाला वन क्या होगा? ये ये वाला, ये वन होगा। बाद वाले में जो है ये कहलाता है इमेज, इमेज ऑफ वन। ये टू क्या है? इमेज ऑफ वन। ये थ्री क्या है? इमेज ऑफ टू। इसी तरह ये वाला वन क्या है? ये है image of one, two and three. Two क्या है? Image of two and three. Three क्या है? इमेज ऑफ थ्री। समझ में आई यहां तक बात? इसमें तीन टर्म्स और डिफाइन होती हैं। पहली domain, domain of any relation is the set of pre images. Pre images का जो सेट है उसको बोलते हैं डोमेन। मतलब इसमें डोमेन क्या हो जाएगा? वन टू थ्री। सेकंड वाले में डोमेन क्या हो जाएगा? वन टू थ्री, किसी की प्री इमेज नहीं है। थर्ड वाले में डोमेन क्या हो जाएगा? वन टू थ्री। दूसरा पॉइंट डोमेन के बाद range, range of any relation is the set of images. मतलब सेकंड फर्स्ट, फर्स्ट वाले में आर वन में रेंज क्या हो जाएगा? वन टू थ्री, तीनों किसी ना किसी की इमेज है। Are to में रेंज क्या हो जाएगा? टू थ्री, क्योंकि वन किसी की इमेज नहीं है। आर थ्री में रेंज क्या हो जाएगा? वन टू थ्री, क्योंकि सब एलिमेंट्स किसी ना किसी की इमेज है। तीसरा टर्म, आखिरी टर्म, उसको हम बोलते हैं codomain. Codomain of any relation in A cross B is entire set B. बाद वाला सेट, इमेज वाला सेट, चाहे वो इमेज हो चाहे ना हो, मतलब ये पूरा का पूरा, ये पूरा का पूरा, ये क्या हो जाता है? कोडोमेन। मतलब पहले वाले में कोडोमेन कितना होगा? One two three, right side वाला पूरा सेट। इसमें कोडोमेन क्या हो जाएगा? सेकंड वाले में कोडोमेन भी होगा one two three, right side वाला पूरा सेट, चाहे वो इमेज है चाहे नहीं है, इसमें भी कोडोमेन क्या हो जाएगा?
सर
वन टू थ्री। हाँ जी बेटा,
सर बी जो होगा ए के इक्वल होगा कि अलग होगा?
क्या मतलब?
क्योंकि सर एग्जांपल में तो हमने ए और ए लिया है ना बीच में relation.
बेटे वो फ़र्क नहीं पड़ता। मैंने ए क्रॉस ए का लिया ना, मैं वही तो बोल रहा हूँ ए क्रॉस बी इसीलिए लिखा, क्योंकि अगर मैं ए क्रॉस ए लिखता तो आपको पता नहीं लगता ना, पहले वाले की बात कर रहा हूँ या बाद वाले की बात कर रहा हूँ।
Yes sir.
तो डिफरेंट भी हो सकते हैं, जैसे हमने कार्टेशियन प्रोडक्ट ए और बी का लिखा था, ए क्रॉस बी का, ठीक है।
Yes.
इसी तरह रेंज अपना रिलेशन भी ए क्रॉस बी का भी हो सकता है। जैसे ये मैंने example A Cross A का लेके समझाया, ए क्रॉस बी का भी हो सकता है।
Yes sir.
तो बाद वाला पूरा सेट, चाहे वो बी हो चाहे ए हो, कुछ भी हो, बाद वाला पूरा सेट, चाहे उसमें कोई एलिमेंट इमेज हो चाहे ना हो, उसको हम बोलते हैं कोडोमेन। ये सबको समझ में आ गया अच्छे से? अंशुल, सृष्टि, सुदिता, हो गया बच्चे?
Yes sir.
किसी का रहता है? किसी का रहता है तो बोलिए, आगे देखते हैं। ये था बेसिक रिलेशन, यहां तक आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा था। अब आ जाते हैं कुछ नए टर्म्स में। पहली टर्म, इसका नाम है यूनिवर्सल रिलेशन। यूनिवर्सल रिलेशन का मतलब क्या होता है? यूनिवर्सल रिलेशन होता है ऐसा रिलेशन जिसमें सारे एलिमेंट्स हो। सारे एलिमेंट्स कौन से? कार्टेशियन प्रोडक्ट के। So a relation which has all the elements as in Cartesian product is called universal relation. अभी ऊपर क्या किया था हमने? नौ एलिमेंट्स थे कार्टेशियन प्रोडक्ट में, किसी रिलेशन में पाँच एलिमेंट्स थे, किसी में तीन थे, किसी में दो थे। अब अगर ऐसा रिलेशन हो जिसमें सारे के सारे कार्टेशियन प्रोडक्ट के सब एलिमेंट्स कवर हो जाएँ, तो वो क्या कहलाएगा? वो कहलाएगा आपका यूनिवर्सल रिलेशन। दूसरा एम्प्टी रिलेशन। एम्प्टी रिलेशन क्या होता है? एम्प्टी रिलेशन ऐसा रिलेशन है जिसमें एक भी एलिमेंट ना हो। Relation Which doesn't have any element is called empty relation. जैसे एग्जाम्पल्स लेते हैं पहले। सपोज वही मैंने सेट कंसिडर किया A which is one two three और मैंने A cross A का ही लिया, उसमें नाइन एलिमेंट्स थे। यूनिवर्सल रिलेशन का एग्जाम्पल लेते हैं। मैंने बोला आर एक रिलेशन डिफाइन किया x comma y such that x and y both belongs to A and x minus y less than equal to 5. Mod of x minus y less than equal to 5. मतलब दोनों एलिमेंट्स का डिफरेंस पाँच से कम हो या जीरो हो, पाँच से कम हो, पाँच से कम हो तो पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी हो सकता है। मॉड में बोला मैंने, मैंने बोला पाँच से कम डिफरेंस चाहिए। पाँच से कम डिफरेंस सारे एलिमेंट सारे पेयर्स में है कि नहीं है? पा, पाँच से कम सब में है ना, तो ये क्या हो गया?
Yes sir.
यूनिवर्सल रिलेशन। इसी तरह से उसी में ही एग्जाम्पल मैंने बोला एक R relation x comma y such that x and y both belongs to A and x minus y का mod is greater than 5. Difference पाँच से ज्यादा हो, किसी भी एलिमेंट का डिफरेंस पाँच से ज्यादा नहीं ना किसी भी पेयर में, वन वन हो, वन टू हो, वन थ्री हो, कुछ भी हो जाए, डिफरेंस पाँच से ज्यादा किसी में है ही नहीं, डिफरेंस पाँच से ज्यादा किसी में है ही नहीं, तो ये क्या हो गया? एम्प्टी रिलेशन, क्योंकि इसमें कोई भी एलिमेंट नहीं है। ये दो। तीसरा, यहां से अब इंपॉर्टेंट शुरू होते हैं, reflexive. Reflexive relation. Reflexive relation कौन सा होता है? ध्यान देना बेटा, ध्यान से देखिएगा। A relation in A cross A is said to be reflexive if A comma A belongs to R for all values of A belonging to capital A. इसमें मैंने कुछ सिंबल्स यूज किए हैं। ये जो उल्टा वी लगा के डंडा मारा, this is for all values of, मतलब इसका देसी भाषा में मतलब क्या है? Every element must be related to itself. ऐसा रिलेशन जिसमें हर एलिमेंट अपने आप से रिलेटेड जरूर हो। मतलब ऐसा अगर वन टू थ्री का रिलेशन है तो ऐसा रिलेशन जिसमें वन वन भी हो, टू टू भी हो, थ्री थ्री भी हो, वो रिलेशन क्या हो जाएगा? रिफ्लेक्सिव। एक भी छूटा तो वो रिलेशन रिफ्लेक्सिव नहीं होगा। मैंने क्या बोला? ऐसा रिलेशन जिसमें every, every element must be related to itself. जैसे ऊपर वाला एग्जाम्पल हमने जो लिया था, इसमें आर वन देखो, one one two to three three तीनों किसमें है? आर वन में भी है और आर थ्री में भी है। तो जो ऊपर मैंने एग्जाम्पल लिया उसमें R one and R three are reflexive relations. बात समझ में आ गई यहां तक? R one and R three are reflexive relations. यहां तक बात क्लियर हो गई? जो In above example, In above example, अभी लिखना नहीं बेटा, अभी और भी समझाना है मैंने, ठीक है।
Yes sir. Yes sir.
अच्छा, दूसरा पॉइंट, सिमेट्रिक। सिमेट्रिक रिलेशन क्या होता है? सिमेट्रिक रिलेशन क्या होता है? A relation in A cross A is said to be symmetric if A comma B belongs to relation implies B comma A belongs to relation for all values of AB belonging to A. मतलब जो भी एलिमेंट उस रिलेशन में हो उसका रिवर्स एलिमेंट भी होना चाहिए। दैट is, इसका मतलब क्या हुआ? Reverse elements must exist in relation. जैसे ऊपर वाला एग्जाम्पल देखते हैं, यहां देखो, पहला element one one, one one का उल्टा क्या होगा? वन वन होगा, वो है ना इस रिलेशन में। टू टू का उल्टा क्या होगा? टू टू, वो भी है इस रिलेशन में। थ्री थ्री का उल्टा क्या होगा? थ्री थ्री, वो भी है इस रिलेशन में। तो ये जो आर वन है ये क्या हो गया? सिमेट्रिक। Are to पे आ जाओ, वन टू है, वन टू का उल्टा क्या हुआ? टू वन। क्या इसमें टू वन है?
नहीं है, तो ये सिमेट्रिक नहीं है। जो जो एलिमेंट्स प्रेजेंट हैं उनके रिवर्स एलिमेंट भी प्रेजेंट होने चाहिए। इसी तरह आर थ्री एग्जाम्पल देखो, वन वन है, उसका उल्टा क्या होगा? वन वन बिल्कुल है। टू वन है, बिल्कुल टू वन का उल्टा क्या हो गया? वन टू, वन टू है क्या? नहीं है, तो ये भी सिमेट्रिक नहीं है। ये रिफ्लेक्सिव था, ये भी रिफ्लेक्सिव था, ये रिफ्लेक्सिव नहीं था। ये सिमेट्रिक है, ये सिमेट्रिक नहीं है, ये भी सिमेट्रिक नहीं है। बात समझ में आई? तो जो जो एलिमेंट्स प्रेजेंट हैं उनके रिवर्स एलिमेंट प्रेजेंट होने चाहिए, तब वो क्या होगा? सिमेट्रिक। क्लियर है इतनी बात सबको?
Yes sir.
अगले पे चलते हैं। तीसरा पॉइंट, इसका नाम है transitive, transitive relation. A relation in A cross A is said to be transitive if, बहुत काम का ये, ध्यान से देखिएगा, A comma B belongs to relation and B comma C belongs to relation implies A comma C belongs to relation for all values of A, B, C belonging to A. मतलब वन टू हो, टू थ्री हो, तो वन थ्री होना चाहिए। समझ में आई बात? तब ये रिलेशन क्या होगा? ट्रांजिटिव। अब इसको सोचना इतना इजी है नहीं जितना आपको लग रहा होगा, ये तो सिंपल देख लेंगे। अगर वन टू है, टू थ्री नहीं है, तो वन थ्री चेक ही नहीं होगा ना। मैंने क्या बोला, अगर वन टू है, अगर वन टू है एंड टू थ्री है, एंड, एंड मतलब दोनों होना जरूरी है, तब वन थ्री होना चाहिए। यही मतलब बोला। मतलब ध्यान देना, अगर वन टू है, टू का और किसी के साथ रिलेशन ही नहीं है, तो यानी ये सिमेट्रिक होगा कि नहीं होगा?
Transitive.
मैंने बोला हाँ सॉरी ट्रांजिटिव, ट्रांजिटिव होगा कि नहीं होगा?
Sir.
हाँ
Sir.
यस या नो?
No sir.
No.
Okay, होगा।
Sir.
जब तक ये कंडीशन फॉल्स नहीं होती तब तक नहीं होगा। जैसे मैं एग्जांपल लेता हूं, ध्यान से सुनिएगा। पहला रिलेशन हमारे पास जो था ऊपर वो था one one two two three three, यही था ना। अब देखो वन वन है, क्या वन का और किसी के साथ रिलेशन है?
नहीं है। वन का और किसी के साथ रिलेशन ही नहीं है। मतलब ये कंडीशन चेक ही नहीं हुई। ट्रांजिटिव कब नहीं होगा? जब ये कंडीशन फॉल्स होगी। अगर ये कंडीशन ट्रू है या ये कंडीशन एग्जिस्ट नहीं कर रही तो वो ट्रांजिटिव है। So it is any relation is non transitive if this condition is false, else it is transitive. मतलब ये कंडीशन एग्जिस्ट ना करे या ये कंडीशन ट्रू हो तो वो ट्रांजिटिव है। अदरवाइज़ फॉल्स होने के लिए इस कंडीशन का फॉल्स होना बहुत ज़रूरी है। मतलब ट्रांजिटिव ना होने के लिए, नॉन ट्रांजिटिव होने के लिए इस कंडीशन का फॉल्स होना ज़रूरी है। मतलब फॉल्स होने के लिए वन टू होना चाहिए, टू का किसी और के साथ होना चाहिए, टू थ्री होना चाहिए, तब वन थ्री चेक होगा। अगर तब वन थ्री नहीं है इसका मतलब वो ट्रांजिटिव नहीं है। जैसे इधर देखो वन वन है, वन का और किसी के साथ रिलेशन नहीं है तो चेकिंग ही नहीं होगी। टू टू है, टू का और किसी के साथ रिलेशन ही नहीं है तो चेक ही नहीं हुई कंडीशन। थ्री थ्री है, थ्री का और किसी के साथ कंडीशन ही नहीं है तो चेक ही नहीं हुई, तो ये ट्रांजिटिव है। इसी तरह ऊपर वाले में देखो ये ट्रांजिटिव हो गया। इसको देखो सेकंड वाले को, अब इसमें देखो वन टू है, टू का है ना आगे किसी और के साथ, वन टू है, टू थ्री है, पर वन थ्री नहीं है, दिखा? तो ये कंडीशन फॉल्स हो गई, तो ये ट्रांजिटिव नहीं है।
Yes sir.
वन टू हो, टू का कुछ है ही नहीं,
सर पहले वाला ट्रांजिटिव कैसे समझ में आया?
भाई वही बता रहा हूँ दोबारा अगर आप सुन ले तो। वन टू है, टू का और किसी के साथ रिलेशन ही नहीं है, कंडीशन एग्जिस्ट ही नहीं कर रही, कंडीशन एग्जिस्ट ही नहीं कर रही, तो वो ट्रांजिटिव है। कंडीशन फॉल्स है तब वो नॉन ट्रांजिटिव है। अब देखो सेकंड एग्जांपल में वन टू है, बिल्कुल है, टू थ्री है, बिल्कुल है, कंडीशन एग्जिस्ट कर रही है, बट वन थ्री नहीं है, तो कंडीशन फॉल्स हो गई, तो इसका मतलब नॉन ट्रांजिटिव हो गया। अगला चेक करते हैं, देखो वन वन है, क्या आगे वन का और किसी के साथ रिलेशन है? नहीं है, तो अभी तक वो ट्रांजिटिव है।
No sir.
जब तक फॉल्स नहीं होता तब तक नॉन ट्रांजिटिव नहीं है। अच्छा टू वन है, टू वन है, क्या वन का और किसी के साथ है? बिल्कुल है, वन वन है, तो टू वन होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए, टू वन है, अभी तक ट्रांजिटिव चल रहा है। टू टू है, अब टू का देखो किसी और के साथ, टू टू है, टू वन है, तो टू वन होना चाहिए, टू वन है, टू का और किसी के साथ नहीं है। अच्छा थ्री वन है, थ्री वन है, वन वन है, तो थ्री वन होना चाहिए, बिल्कुल है। थ्री टू है, टू वन है तो थ्री वन होना चाहिए, बिल्कुल है। थ्री टू है, टू टू है तो थ्री टू भी होना चाहिए, थ्री टू है। इसी तरह थ्री थ्री के साथ तो ये भी ट्रांजिटिव हो गया। अब लॉजिकली सोचो, आप इसको लॉजिकली सोचो। मैंने बोला x greater than equal to y, दो एलिमेंट्स लिए, अगर x y से बड़ा है, दूसरा y का किसी और के साथ देखना होगा, x y z तीन ले लो। X अगर y से बड़ा है, y अगर z से बड़ा है, तो x z से बड़ा होगा कि नहीं होगा?
Yes sir.
होगा ना, ट्रांजिटिव हो गया। इसी तरह फर्स्ट वाला देखो, R1 जो था x इक्वल टू वाई वाला बोला मैंने, अगर x y के बराबर है, y z के बराबर है, तो x z के बराबर होगा कि नहीं होगा?
होगा।
ट्रांजिटिव हो गया। इसी तरह सेकंड वाले में देखो, y equal to x plus one है, मैंने सेकंड वाले में बोला y equal to x plus one है, अगर x y relation में है इसका मतलब y x plus one है, y z relation में अगर है तो z y plus one हो गया, हाँ कि ना?
सर।
अच्छा, तो x और z का रिलेशन देखो, y की वैल्यू, y की वैल्यू पुट करो तो z is equal to x plus two, क्या x कॉमा z relation में होगा? X कॉमा z होने के लिए z जो है वो x प्लस वन होना चाहिए, होना चाहिए ना?
सर।
तो ये नहीं है ना कंडीशन, तो यानी ये ट्रांजिटिव नहीं था। सो कंडीशन ट्रू हो या कंडीशन एग्जिस्ट ना करे तब ट्रांजिटिव होता है। मैथमेटिकल क्वेश्चन में तो नंबर से सोच सकते हो, जैसे अभी मैंने सोचवाया आपको, बट लॉजिकल क्वेश्चंस में दिक्कत होगी। एग्जाम्पल्स लेते हैं। सपोज करो मैंने बोला there is a set, there is a relation of two lines in a plane. दोबारा ध्यान से, relation of two lines in a plane, एक प्लेन में दो लाइन है, रिलेशन है L1 is parallel to L2, मतलब L1 L2 तब रिलेटेड होंगी अगर L1 is parallel to L2। मैंने बोला, लिख देता हूं, relation between two lines in a plane, relation define किया L1, L2 relation में तब होगा L1, L2 belongs to R if L1 is parallel to L2। अब मुझे बताओ क्या ये रिफ्लेक्सिव होगा? रिफ्लेक्सिव का क्या मतलब बताया? अपने आप से रिलेटेड होना चाहिए। So L1 parallel to L1, her line अपने आप से पैरेलल होती है कि नहीं होती?
No sir. No sir.
नहीं होती। ये
Sir अपने आप से तो लाइक कोइंसाइड ही करती है, सो सर पैरेलल थोड़ी ना होगी।
हाँ, तो कोइंसाइडिंग लाइंस पैरेलल में ही आती है ना।
परपेंडिकुलर डिस्टेंस दोनों के बीच में ज़ीरो। पैरेलल लाइंस कौन सी होती है? जिनके बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस कांस्टेंट रहे। कांस्टेंट है zero. So L1 parallel to L2 reflexive होगा। सिमेट्रिक होगा। अगर फ़र्स्ट सेकंड के पैरेलल है तो क्या सेकंड फ़र्स्ट के पैरेलल होगी?
Yes sir.
Yes.
Yes.
Yes sir.
Symmetric भी होगा।
Yes sir.
ट्रांजिटिव चेक करते हैं। अगर फ़र्स्ट सेकंड के पैरेलल है, सेकंड थर्ड के पैरेलल है, तो फ़र्स्ट और थर्ड पैरेलल होंगी कि नहीं होंगी?
होगा।
Yes sir.
Yes sir.
Transitive भी हो गया।
Yes sir.
ठीक है? इसी तरह से सपोज़ ये होता L1, L2 belongs to R if L1 is perpendicular to L2 reflexive होगा बताओ।
No sir.
क्या कोई लाइन अपने परपेंडिकुलर होती है? नहीं हो सकती, ये रिफ्लेक्सिव नहीं होगा। सिमेट्रिक होगा?
Yes sir.
अगर फ़र्स्ट लाइन सेकंड के परपेंडिकुलर हो तो सेकंड भी फ़र्स्ट के परपेंडिकुलर होगी, सिमेट्रिक होगा। ट्रांजिटिव होगा?
नहीं होगा।
L1 L2 के परपेंडिकुलर, L2 L3 के परपेंडिकुलर, तो L1 और L3 perpendicular हुए?
No sir.
नहीं ना, पैरेलल हुए, तो ये ट्रांजिटिव भी नहीं होगा। समझ में आई बात?
Yes sir.
और एग्जाम्पल सुनो। सपोज़ करो मैंने बोला रिले,
Sir but L three तो एग्जिस्ट ही नहीं करता।
क्या?
एल थ्री तो है ही नहीं ना।
अच्छा ओके, मतलब मैं a comma B लिख रहा हूँ, अगर x comma y लिख रहा हूँ तो उस सेट में सिर्फ़ दो ही एलिमेंट्स है, तीसरा है ही नहीं।
सॉरी नहीं है।
फिर है ना वो कोई और वेरिएबल होगा। अब मैंने बोला relation between two persons in a village, एक छोटा सा गाँव है, उनके उसमें दो बंदे रहते हैं, कोई भी कोई भी दो बंदों का रिलेशन। पहला रिलेशन लिया x comma y such that x is a wife of y, x y की बीवी है। अच्छा, तो क्या ये रिफ्लेक्सिव होगा?
No sir.
कोई अपनी बीवी तो हो नहीं सकता, x comma x तो एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, हाँ कि ना, है ना Ishika?
Yes sir.
Yes, sir.
Okay, सो कोई अपनी बीवी नहीं हो सकता, तो रिफ्लेक्सिव नहीं है। सिमेट्रिक होगा?
Sir depend करता है।
अच्छा, किस पे, छक्के हैं कि नहीं?
Yes sir.
हाँ नहीं, हम नहीं ले रहे उनको, हम सिर्फ मेल फीमेल ले रहे हैं।
सर नहीं होगा।
X is a wife of Y, अगर y comma x करूँ तो y is a wife of x, x तो फीमेल है, y mail है, x female है, y mail है, तो x is a wife of y है तो y x नहीं होगा, सिमेट्रिक नहीं होगा।
sir नहीं होगा।
क्या ये बात सबको समझ में आती है?
Yes.
Yes, sir.
अच्छा, ट्रांजिटिव, अब धीरज तू चुप रही हो बेटा। ट्रांजिटिव, हरजस ट्रांजिटिव होगा
Sir नहीं होगा।
क्यों?
एक्स वाई की वाइफ है तो एक्स हो गई फीमेल, वाई हो गया मेल, ठीक है?
Yes sir.
Y Z की वाइफ है, ये पॉसिबल है क्या?
नो।
No sir.
तो यानी कंडीशन एग्जिस्ट ही नहीं कर रही,
अच्छा ओके सर मतलब ट्रांजिटिव होगा।
ट्रांजिटिव है। कंडीशन फॉल्स होगी तब ट्रांजिटिव नहीं है। और एग्जाम्पल देखो, एक रिलेशन डिफाइन करता हूं, x comma y, x is a father of y. Reflexive check करते हैं पहले। एक्स वाई के पापा हैं, क्या कोई अपना पापा हो सकता है? नहीं,
नो।
No sir.
Reflexive नहीं है। अगर एक्स वाई का फादर है तो वाई एक्स का फादर हुआ?
No sir.
No sir.
Symmetric भी नहीं है। एक्स वाई का फादर है, वाई जेड का फादर है, कंडीशन हो सकती है। एक्स वाई का फादर है, वाई जेड का फादर है, तो एक्स जेड का क्या हुआ?
यस।
ग्रैंड फादर, फादर तो ना हुआ, तो यहां कंडीशन फॉल्स हो गई, तो ये ट्रांजिटिव नहीं है।
सर ये समझ में नहीं आया।
एक्स वाई का फादर है,
हाँ ठीक है।
वाई जेड का फादर हो सकता है ना?
सर हाँ हो सकता है, ठीक है।
हो सकता है ना? तो क्या एक्स जेड का फादर हुआ या ग्रैंड फादर हुआ?
तो ग्रैंडफादर।
तो फादर तो नहीं हुआ, कंडीशन फॉल्स हो गई,
हम्म।
तो ट्रांजिटिव नहीं है। कंडीशन ट्रू हो या कंडीशन एग्जिस्ट ना करे तो ट्रांजिटिव है। आखिरी point, any relation which is reflexive, symmetric and transitive is called equivalence relation. ऐसा रिलेशन जो रिफ्लेक्सिव हो, सिमेट्रिक भी हो और ट्रांजिटिव भी हो, उसको हम क्या बोलते हैं? इक्विवेलेंस रिलेशन। आज आपको करना क्या है, ये सारे टॉपिक्स अच्छे से पढ़ने, आज कोई क्वेश्चन नहीं है होमवर्क, इसको रिवाइज करना है और ये वीडियो कल मॉर्निंग तक मैं डाल दूंगा, इसको दो बार तीन बार जरूर देखना है, एक एक एग्जाम्पल जो मैंने बोला उसको दोबारा सोचना है। परसों की क्लास में हम इसके क्वेश्चंस करेंगे पहले, फिर मैं आपको दूं, होमवर्क दूंगा। अभी आपको कोई होमवर्क नहीं दिया मैंने क्योंकि इसमें प्रेजेंटेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है? आप इसको लिख लीजिए पहले और फिर उसके बाद जा सकते हैं। थैंक यू वेरी मच। ये लिख लीजिए, यहां से I guess लिखना था आपने।